uttar pradesh में विधानसभा चुनाव नजदीक है, ऐसे में बीजेपी सत्ता वापसी की राह देख रही है। लेकिन पीलीभीत से बीजेपी के लिए एक बुरी खबर सामने आई है। जी हां, वरूण गांधी की तरह अब बीजेपी के एक और नेता बागी होते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल ऐसा इसलिए कहा क्योंकि पीलीभीत से विधायक अपनी ही सरकार के खिलाफ धरने पर बैठ गए हैं। आखिर कौन ये विधायक है, चलिए अब आपको ये बता देते हैं। यूपी के पीलीभीत जिले के बिसलपुर विधानसभा सीट से बीजेपी विधायक रामशरण वर्मा अपनी कार्यशैली के लिए हमेशा से ही चर्चा में बने रहते हैं। विधानसभा चुनाव के नजदीक आते ही उनकी चर्चा भी और ज्यादा बढ़ गई है। उन्होंने अब अपने ही सरकार और अधिकारियों के ऊपर आरोप लगाते हुए धरने पर वो बैठ गए हैं कि उनकी कहीं पर नहीं सुनी जा रही है। विधायक रामशरण वर्मा की नौ सूत्रीय मांगे हैं जिसको लेकर वो धरना कर रहे हैं। इसमें सबसे प्रमुख मांग आवारा पशुओं से किसानों को होने वाली क्षति से राहत देने की है। उन्होंने गांव-गांव गौशाला खुलवाने, आवारा पशुओं से किसानों को होने वाली क्षति का मुआवजा, गौशालाओं की क्षमता बढ़ाने, गौशालाओं में पशुओं के लिए चारे दाने और पानी की समुचित व्यवस्था, गौशाला भवनों के निर्माण में कथित घोटाला, सरकारी जमीन पर सालों से काबिज रहने वाले लोगों को कब्जा मुक्त कराना, चीनी मिलों से बकाया मूल्य दिलवाना शामिल है। अपनी ही सरकार में प्रशासन के खिलाफ अनिश्चितकालीन धरने पर बीजेपी विधायक और उनके समर्थकों के बैठ जाने से प्रशासन में खलबली मच गई है। जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक को धरने की सूचना दे दी गई। सूचना की दृष्टि से धरना स्थल पर पुलिस फोर्स भारी संख्या में तैनात कर दिया गया। विधायक के धरने पर बैठने की जानकारी सभी प्रशासनिक अधिकारियों को हो गई थी। ऐसे में जिलाधिकारी पुलकित खरे और पुलिस अधीक्षक दिनेश कुमार पी को इसकी सूचना दी गई। इसके बावजूद उनसे बात करने कोई नहीं पहुंचा और ऐसे में शाम होते होते ये धरना ऐसे ही चलता रहा, लेकिन सुध लेने वाला कोई नहीं पहुंचा। लेकिन ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर जब सत्ताधारी पार्टी के विधायकों की मांग ही पूरी नहीं होगी तो इस जनता की कब और कैसे कौन सुनेगा, ये सोचने वाली बात है।